वर्क फ्रॉम हूम के क्या नुकसान है? वर्क फ्रॉम हूम दुनिया भर में लोग प्रिय है इसमें सफर नहीं करना पड़ता, बच्चों की देख भाल आसान होती है ब्रेक में घर का काम हो जाता है लेकिन क्या ये सही वर्क लाइफ बैलेंस है? और क्या ये प्रोड़क्टिविटी के लिए अच्छा है? घर से ज्यादा काम करने का नकारात्मक असर भी हो सकता है काम और फुर्सत के बीच एक धुनली लकीर है नियमित घंटों से पहले और बाद तक काम करने से सेहत गिरती है घर से काम करते हुए कुछ समय बाद यही होता है कि बच्चों को सुलाने के बाद एक छोटा सा मेल कर देना क्यूंकि काम के दौरान तो आप उन्हें स्कूल से पिक कर ही सकते हैं ये है वर्क लाइफ बैलेंस का जहासा और अगर आप अपने काम के घंटों के दायरे में ही रहें तो लचीला पंद ज्यादा तसली देगा और आम धारणा से उलट घर से काम करने वाले लोग आफिस जाने वाले कर्मचारियों से ज्यादा प्रतिबद होते हैं पिर भी आप घर से जितना ज्यादा काम करते हैं श्ट्रेस उतना ज्यादा होता है हालाकि स्टेडी में शामिल लोगों ने बताया कि घर से काम करते हुए फोकस ज्यादा रहता है लेकिन उन्होंने सिरदर्द, सुस्ती, बुरे सपनों और उदासी की शिकायत भी की स्टेडी के ज्यादातर नतीजे अभी नए हैं और अक्सर इन में काफी अंतर होता है लेकिन ये ना भूलें कि ओफिस एक दिल्चस्प जगहे भी है और सामाजिक समुदाये भी पर एक बात तो साफ है वर्क फ्रॉम हूम और आफिस के काम के बीच स्वस्थ संतुलन होगा तो फायदा भी दोनों का मिलेगा